हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है 69th BPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस में। इसमें हम आपसे पिछले वर्ष में BPSC की फिजिक्स से रिलेटेड या कहें General Science से रिलेटेड भी कौन से खास प्रश्न पूछे गए थे जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों से जुड़े हुए होंगे, उन पर चर्चा करेंगे। जो हमारी अभी सीरीज चल रही है वो फिजिक्स से रिलेटेड चल रही है, यानी हम फिजिक्स यानी भौतिकी के कुछ खास प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। तो भौतिकी के ही क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारे आज के विषय को। आज हम ध्वनि, विद्युत प्रवाह, चालकता, परमाणु भौतिकी, कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी से रिलेटेड पिछले जितने भी वर्षों में फिजिक्स से जुड़े हुए प्रश्न पूछे गए हैं, इन खास टॉपिक से हम उन पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हमारे पहले सेगमेंट पर बात करेंगे साउंड यानी ध्वनि। तो ध्वनि से जुड़े हुए प्रश्नों पर चर्चा करते हैं और देखते हैं पहले प्रश्न को। प्रश्न है, गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए निम्नलिखित में से किस या किरण तरंग का उपयोग किया जाता है? ठीक, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस किरण या तरंग का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है एक्सरे, माइक्रोवेव, अल्ट्रासोनिक तरंग है, पराबैंगनी किरण, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। देखिए, आम बोलचाल की भाषा में यदि हम चर्चा करें तो लगभग इस सभी प्रश्न को जानते होंगे, क्योंकि अपने आसपास जो भी घटनाएं घटित हो रही हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, एक सिविल सर्वेंट को अवेयर होना चाहिए। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? ऑप्शन सी, अल्ट्रासोनिक तरंगें। क्योंकि हम जानते हैं ना, गर्भावस्था की जो स्थिति है या अवस्था है उस समय अल्ट्रासाउंड्स कराते हैं मोस्टली लोग। तो इस तरह इस प्रश्न को आप आसानी से हल कर सकते थे अल्ट्रासाउंड के थ्रू, अल्ट्रासोनिक तरंगों से। ये इस प्रश्न का सही जवाब है। सोनोग्राफी या अल्ट्रासोन, जो अल्ट्रासोनोग्राफी होती है उसमें जो प्रेग्नेंट विमेन है इसी के थ्रू, अल्ट्रासाउंड के थ्रू हम उनके बारे में जो जानकारियां हैं वे इकट्ठा करते हैं। यानी गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए हम अल्ट्रासोनिक तरंग का इस्तेमाल करते हैं। यह अल्ट्रासाउंड या अल्ट्रासोनिक तरंगों के अनुप्रयोग पर आधारित एक प्रश्न था जो आपसे BPSC में पूछा गया था। इसका उपयोग मुख्य रूप से गर्भावस्था के दौरान मां के स्वास्थ्य और भ्रूण या भ्रूण के स्वास्थ्य और विकास के बारे में विभिन्न जानकारी प्रदान करने के लिए किया जाता है। पढ़ते हैं अगले प्रश्न को, देखते हैं। प्रश्न है, जब कोई ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो जो मात्रा अपरिवर्तित रहती है वह है आवृत्ति, आयाम, तरंगदैर्ध्य, गति। उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, आवृत्ति। इस पर हमने चर्चा भी की, ठीक है, पिछले वाले सेगमेंट में। जब कोई ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसकी आवृत्ति आमतौर पर समान रहती है, क्योंकि यह एक संचालित दोलन की तरह होती है और मूल स्रोत की आवृत्ति को बनाए रखती है। यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही जवाब होगा। हालांकि इसकी गति और तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, ध्यान रखिएगा, स्पीड और वेवलेंथ क्या हो जाती है, बदल बदल जाती है। स्पीड और वेवलेंथ ये दोनों चेंज हो जाती है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, अपरिवर्तित होती है, यानी एक जैसी लगभग होती है। ध्वनि का आयाम भी अपने स्रोत से दूरी के साथ घटने के साथ बदलता है। ध्यान रखिएगा, दूरी जैसे जैसे घटती है चीज़ें, आयाम या एम्पलीट्यूड क्या होता है, चेंज होता है, बदलता है। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारी इलेक्ट्रिक करंट से जुड़ा हुआ है। प्रश्न है, दो समानांतर प्रतिरोधों वाले परिपथ का कुल प्रतिरोध 1.403 किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोधक 2.0 किलो ओम है तो दूसरा प्रतिरोधक होगा। हमारे पास ऑप्शन है 1.403 kilo ohm, 2 kilo ohm, 3.403 kilo ohm, 4.70 kilo ohm, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। अब इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, यानी आपको पता होना चाहिए इसका आंसर या कम से कम इसका फॉर्मूला तो पता होना चाहिए। तो यदि किसी समानांतर हम सर्किट की बात करते हैं, समानांतर परिपथ की बात करते हैं, तो उसका कुल प्रतिरोध मान लीजिए स्मॉल आर है, ठीक है। तो हम इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, जो हमारे पास समीकरण है वो क्या यूज़ करते हैं, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three so on, यानी आगे क्रम चलता जाएगा। जितने आपके पास यहाँ पर प्रतिरोधों के बारे में चर्चा की गई है उतने प्रतिरोध यहाँ पर आप मान रखते जाइए। अब हमें यहाँ पर निकालना क्या है, आर टू, यानी दूसरे प्रतिरोध का मान निकालना है। हम यहीं तक लेते हैं इस समीकरण को। अब इस समीकरण को हम यहीं तक लेते हैं और आगे सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें क्या कहा गया है, दो समानांतर परिपथों प्रतिरोधों वाले परिपथ का कुल प्रतिरोध कितना है, 1.403, कुल प्रतिरोध यानी वन अपॉन आर, जिसे हमने अभी स्मॉल आर कहा था उसे आप कैपिटल आर मान लीजिए। तो 1.403 इक्वल वन अपॉन टू, क्योंकि यदि एक प्रतिरोध टू किलोग्राम का है तो आपको दूसरा प्रतिरोध निकालना है, आपको आर टू की वैल्यू निकालनी है। आर टू की वैल्यू निकालने के लिए आप इसे इस तरफ ट्रांसफर कर दीजिए, आर टू को इस तरफ ले आइए, या one point one upon two को इस तरफ ट्रांसफर कर दीजिए, ये ज़्यादा आसान हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और इसे हम सॉल्व करते हैं। इसी को आगे हम सॉल्व करते जाएंगे और किस अवस्था पर पहुंच जाएंगे, one upon R two equal, ध्यान रखिएगा, one upon one point four zero three minus one upon two, है ना। अब इसे हम आगे सॉल्व करेंगे तो कैसे आएगा, आर टू इक्वल, इसको एक दूसरे वन पॉइंट फोर जीरो थ्री और टू, इनका हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे इस तरह अनुपात वन पॉइंट इसका इससे गुणा करेंगे आएगा क्या टू माइनस टू को इससे करेंगे आएगा क्या one point four zero three. दो से इसे घटा दीजिए वन पॉइंट फोर जीरो थ्री को और टू पॉइंट एट जीरो सिक्स से भाग कर दीजिए। तो यहाँ आपको आर टू की वैल्यू निकालनी है। आप आर टू ऊपर कर दीजिए, ये भी ऊपर चला जाएगा, जिससे जो भी घट के निकलेगा वो आ जाएगा नीचे। तो इस तरीके से आर टू की वैल्यू हम निकाल लेंगे। तो आर टू ऊपर चला जाएगा, आर टू इक्वल जो उसके नीचे वाला मान था टू पॉइंट एट जीरो सिक्स वो ऊपर आ जाएगा, two point eight zero upon two minus one point four zero three. तब आपके पास आर टू की वैल्यू आएगी four point seven zero kilo ohm, ठीक, यानी four point seven zero kilo ohm. D, option D इस प्रश्न का सही जवाब होगा। इस प्रश्न को हल करने के लिए बस आपको ध्यान रखना है कि यदि आपको कुल प्रतिरोध की बात की जा रही है और छोटे छोटे अन्य प्रतिरोधों के बारे में चर्चा की जा रही है तो इस वाले फॉर्मूले को आपको रखना है one upon R, one upon R one plus one upon R two. जितने प्रतिरोध होंगे उन्हें आप आगे काउंट करते जाइए। इस फॉर्मूले में वैल्यू रख के आपको इसका आंसर निकाल देना है। अगले प्रश्न पर गौर फरमाते हैं, फैराडे स्थिरांक यानी फैराडे कांस्टेंट क्या है? इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा पर निर्भर करता है, इलेक्ट्रोलाइट में प्रवाह, प्रवाहित धारा पर निर्भर करता है, विलायक की मात्रा पर निर्भर करता है जिसमें इलेक्ट्रोलाइट घुल जाते हैं, एक सार्वभौमिक स्थिरांक है, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। अब बात करें फैराडे स्थिरांक के बारे में तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन डी, एक सार्वभौमिक स्थिरांक है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है। फैराडे स्थिरांक प्रति मोल इलेक्ट्रॉनों पर, यानी हम चर्चा कर रहे हैं यहाँ इलेक्ट्रॉनों के संदर्भ में, तो प्रति मोल, एक मोल, इस एक मोल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उन पर विद्युत आवेश के परिमाण को दर्शाता है, विद्युत आवेश के परिमाण को, वैल्यू को दर्शाता है। इसे एफ चिन्ह से दर्शाते हैं, डिनोट करते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा। इसका नाम अंग्रेजी वैज्ञानिक माइकल फैराडे के नाम पर रखा गया है। यह एक सार्वभौमिक स्थिरांक है। इसकी वर्तमान में मान की बात करें कि इसका कौन सा मान स्वीकृत किया गया है, तो इसका मान अभी स्वीकृत किया गया है F equal nine six four eight five point three three two one two three coulomb प्रति प्रति मोल। इसकी वैल्यू अभी यही मानी जा रही है। देखिए ऐसा हो सकता है पूछ लिया जाए तो आप ध्यान रखिएगा nine six four eight five point three three two one, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, विद्युत मोटर में विद्युत मोटर के बारे में पूछा जा रहा है। ऊष्मा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, विद्युत ऊर्जा ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। आप पूछा जा रहा है किसके संदर्भ में? विद्युत मोटर के संदर्भ में, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं, क्योंकि हम विद्युत मोटर को जलाते हैं, विद्युत मोटर को हम जैसे ही चलाते हैं उससे यांत्रिक आगे बढ़ती है, चलती जाती है और यांत्रिक ऊर्जा में वह परिवर्तित होती है। यानी इससे क्या है, इलेक्ट्रिक एनर्जी को हम किसमें कन्वर्ट करते हैं? मैकेनिकल एनर्जी में, ठीक है। तो विद्युत मोटर एक उपकरण है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। विद्युत मोटरों में तार की घूमने वाली जो कुंडलियां हैं वे कुंडलियां उसमें शामिल होती हैं और वे जो घूमती हैं ये क्या करती हैं, चुंबकीय क्षेत्र या विद्युत धारा द्वारा चुंबकीय बल के द्वारा संचालित होती हैं। ऑप्शन सी इस प्रश्न का सही जवाब है। अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा चालकता या कंडक्टिविटी से है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न है, किसी चालक के अनुदिश तापमान विभिन्नता के कारण इसके अनुदिश विभव भिन्नता होती है। इस घटना को इस रूप में जाना जाता है। थॉमसन प्रभाव, जूल प्रभाव, सीबेक प्रभाव, पेल्टियर प्रभाव, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। दरअसल किसी चालक के अनुदिश तापमान भिन्नता के कारण उसके अनुदिश विभव भिन्नता के को किस नाम से जाना जाता है? थॉमसन प्रभाव के नाम से जाना जाता है। एक ही चालक के दो बिंदुओं के बीच तापमान अंतर के कारण इलेक्ट्रॉन घनत्व में अंतर होता है, यानी एक ही चालक है, ठीक, उसके दो बिंदुओं के बीच जो टेम्परेचर है T, T one, T two, इनके तापमान में अंतर है, कोई डिफरेंस है, ऐसे अंतर को शो करते हैं ना, लगभग को शो करते हैं और डिफरेंस को भी हम ऐसे ही शो करते हैं, T one difference T two. इसके कारण इलेक्ट्रॉन घनत्व में जो अंतर होता है, इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी में जो अंतर होता है वो उसमें अंतर होता है। इसे ये किसका कारण है? थॉमसन प्रभाव का। उच्च तापमान की तुलना में कम तापमान पर इलेक्ट्रॉन घनत्व अधिक होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस प्रकार एक ही चालक के दो बिंदुओं के बीच संभावित अंतर हो जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन ए थॉमसन प्रभाव। अगला प्रश्न है, गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, वही रहता है, पहले बढ़ता है और फिर घटता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। अर्धचालक यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है। सेमीकंडक्टर, सेमीकंडक्टर एक बड़ी बात है, इसकी डिवाइस बनती है और हम जितनी भी इलेक्ट्रिक डिवाइस का अभी उपयोग करते हैं उसमें अर्धचालक या सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान रखेगा, तापमान बढ़ने से अर्धचालक या सेमीकंडक्टर पदार्थ की चालकता बढ़ जाती है। इस प्रश्न का सही जवाब होगा यानी गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध घट जाता है। कैसे? तापमान बढ़ने से अर्धचालक कोई पदार्थ है मान लीजिए, इसके नाभिक में इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होता है, जबकि जो इलेक्ट्रॉन है इसकी कक्षाओं में क्या करते हैं, बाहर कक्षाओं में बने होते हैं। तो जो इसकी बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन होता है जो कि क्या होता है, कनेक्टेड नहीं होता, तो जैसे ही हम इसे टेम्परेचर इसे देते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं सेमीकंडक्टर का, अर्धचालक का, ये इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा को छोड़ देता है। यानी इसका मतलब है कि तापमान बढ़ने पर प्रतिरोध कम हो जाता है। ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही जवाब है। लेकिन प्रतिरोध, ये भी ध्यान रखेगा कि तापमान बढ़ाने से अर्धचालक पदार्थ की चालकता या कंडक्टिविटी क्या होती है, बढ़ जाती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा न्यूक्लियर फिजिक्स से जुड़ा हुआ है। प्रश्न है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया, अनियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया, नियंत्रित विखंडन प्रतिक्रिया, अनियंत्रित विखंडित प्रतिक्रिया। इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें कि अनियंत्रित विखंडित प्रतिक्रिया क्या है, और सबसे जरूरी हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर काम करता है, तो हाइड्रोजन बम, सबसे महत्वपूर्ण बात ध्यान रखिएगा कि यह अनियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया पर काम करता है, रिएक्शन, अनकंट्रोल फ्यूजन रिएक्शन पर काम करता है। ठीक है, हाइड्रोजन बम की विशाल विस्फोटक शक्ति एक अनियंत्रित आत्मनिर्भर श्रृंखला प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप होती है, जिसे परमाणु संलयन के रूप में जाना जाता है, जबकि परमाणु बम परमाणु विखंडन के सिद्धांत पर काम करते हैं। ठीक है, परमाणु बम, परमाणु विखंडन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, संवर्धित यूरेनियम है, यूरेनियम की छड़ें विशेष खोल में रखी जाती हैं। प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यू टू थ्री फाइव आइसोटोप कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है, प्राकृतिक यूरेनियम और थोरियम का मिश्रण या क्रोमियम लेपित यूरेनियम छड़ें। तो इस प्रश्न का ध्यान रखिएगा, आंसर है ऑप्शन बी, प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यू दो सौ पैंतीस आइसोटोप कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है। ठीक है, तो समृद्ध यूरेनियम एक प्रकार का यूरेनियम है जिसमें आइसोटोप पृथक्करण की प्रक्रिया द्वारा यूरेनियम 235 आइसोटोप का जो अनुपात है वह प्राकृतिक स्तर से क्या होता है, बढ़ाया जाता है। संवर्धित यूरेनियम का उपयोग बिजली उत्पादन और परमाणु बमों के लिए किया जा सकता है। समृद्ध यूरेनियम नागरिक परमाणु ऊर्जा उत्पादन और सैन्य परमाणु हथियार दोनों के लिए एक महत्वपूर्ण घटक है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसलिए यूरेनियम अपने आप में महत्वपूर्ण है और फिर इनरिच्ड यूरेनियम भी महत्वपूर्ण है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके लिए कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी से जुड़ा हुआ है। आइए देखते हैं प्रश्न क्या है। प्रश्न है, पेगासस स्पाईवेयर किस देश में विकसित किया गया है? इजराइल, ब्राजील, रूस, चीन। उस समय पेगासस काफी चर्चा में था, इसलिए इस प्रश्न को फ्रेम किया गया है पेगासस के संदर्भ में ही। इस प्रश्न के सही जवाब की बात करें तो ऑप्शन ए इजराइल इस प्रश्न का सही जवाब है, यानी पेगासस स्पाईवेयर को इजराइल में विकसित किया गया था। इजराइल के एनएसओ, ध्यान रखिएगा एनएसओ ग्रुप।
इसने दुनिया का सबसे आक्रामक स्पाईवेयर पेगासस स्पाईवेयर विकसित किया। यह लक्ष्य के डिवाइस में, यानी आपके जो भी लक्ष्य कोई भी व्यक्ति है उसको अब अगर हमने लक्षित कर लिया है तो उसके डिवाइस में एक मार्ग ढूंढ सकता है और डिवाइस और उसके सॉफ्टवेयर के डेवलपर के लिए अज्ञात और लक्ष्य को किसी लिंक पर क्लिक करने जैसी कर कई कार्रवाइयाँ करने के लिए इसकी आवश्यकता नहीं होती। यानी उसी उस लक्ष्य की डिवाइस में प्रवेश करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि वह किसी लिंक पर ही टच करे तो ही ये इसके स्पाई इसके डिवाइस में प्रवेश करेगा। ये अपने आप में बड़ी बात है। पेगासस जीरो क्लिक एक्सप्लॉइट्स के माध्यम से 14.7 तक के आईओएस संस्करणों का फायदा उठाने में सक्षम है, यानी एंड्रॉयड ही नहीं आईओएस संस्करण भी इससे प्रभावित हो सकते हैं। ठीक है, तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, टू जी स्पेक्ट्रम में जी अक्षर का प्रयोग किस शब्द के लिए किया जा, किया गया है? ऑप्शन है ग्लोबल, गवर्नमेंट, जनरेशन या गूगल। देखिए यहाँ पर टू जी यानी दूसरी पीढ़ी यानी सेकंड जनरेशन की बात की जाती है, तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी जनरेशन। टू जी दूसरी पीढ़ी की वायरलेस टेलीफोन तकनीक का संक्षिप्त रूप है जो हमें टेक्स्ट और चित्र संदेश भेजने में सक्षम बनाती है और इसमें इंटरनेट क्षमताएं मौजूद हैं। ऑप्शन सी टू जी में जी जनरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और भारत अब फाइव जी तकनीक को भी लॉन्च कर चुका है। ठीक है, फाइव जी कई स्पेक्ट्रम बैंड में काम करता है, इसमें तीन बैंड निम्न, मध्य और उच्च शामिल है। विभाजित आवृत्तियों की एक श्रृंखला इसके अंतर्गत शामिल की गई है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी जनरेशन। आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं हमारे अगले सेशन में अगले खास प्रश्नों के साथ, अगले अन्य विषयों से भी जुड़े हो सकते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.